नमस्कार, प्रस्तुत है मुन्शी प्रेमचंद जी के द्वारा लिखीवी कहानी, ज्वाला मुखी डिगरी लेने के बाद मैं नित्य लाइबरेरी जाया करता, पत्रों या किताबों का अवलोकन करने नहीं, किताबों को तो मैंने नच होने की कसम खाली थी, जिस दिन गजट में अपना नाम देखा, उसी दिन मिल और कैंट को उठा कर ताख पर रख दिया, मैं केवल अंग्रे इसको गदर के दिनों में बचाया होता, अत्वा किसी इलाके का जमिनदार होता, तो नॉमिनेशन के लिए कहीं उध्योग करता, पर मेरे पास तो कोई सिफारिश न थी, शोक, कुत्ते, बिल्लियों और मोटरों की मांग सब को थी, पर बिये पास का कोई पुरसंगाल न था महिनों इसी तरह दोडते गुजर गये, पर अपनी रूची के अनुसार कोई जगह न न नजर आई, मुझे अकसर अपने बिये होने पर क्रोध आता था, ड्राइवर, फायरमेन, मिस्त्री या खानसामा या बावर्ची होता, तो मुझे इतने दिनों तक बेकार न बैठना पड़ता, एक दिन मैं चार पाई पर लेटा हुआ एक पत्र पड़ रहा था, कि मुझे एक मांग अपनी इक्षा के अनुसार दिखाई दी, किसी रईस को एक ऐसे प्राइवेट सेक्रेटर की जरूरत थी, जो विद्वान, रसिक, सहरिदय और रूपवान हो, वेतन एक हज मैं उचल पड़ा, कहीं मेरा भाग्य उदय हो जाता और यह पद मुझे मिल जाता, तो जिन्दगी चैन से कट जाती, उसी दिन मैंने अपना विन्य पत्र अपने फोटो के साथ रवाना कर दिया, पर अपने आत्मिये गणों में से किसी से इसका जिक्र न किया, कि कहीं पे मासिक भी बहुत थे, एक हजार कौन देगा, पर दिल से यह खयाल दूर न होता, बैठे बैठे शेक्षिली के मनसूबे बांधा करता, फिर होश में आकर अपने आपको समझाता, कि मुझ में ऐसे उचे पद के लिए कौन सी योग्यता है, मैं अभी कॉलेज से निकला पुस्तकों का पुतला हूँ, दुनिया से बेखबर, उस पद के लिए एक से एक विद्वान अनुभवी पुरुष मो फैलाए बैठे होंगे, मेरे लिए तो कोई आशा ही न होगी, मैं रूपवान सही, सजीला सही, मगर ऐसे पदों के लिए केवल रूपवान होना ही तो क मध्यम शर्णी तोंद, भरावा शरीर, फूलेवे गाल और गौरवयुक्त वाक्यशैली, यह उच्च पदाधिकारियों के लक्षन है, और मुझे इन में से एक भी मैयसर नहीं, इसी आशा और भै में एक सप्ताह गुजर गया, और अब मैं निराश हो गया, मैं भी कैसा ओ कि बे सर पैर की बात के लिए ऐसा फूल उठा, इसी को लड़कपन कहते हैं, जहां तक मेरा खयाल है किसी दिल लगी बाज ने आजकल की सिक्षित समाज की मुर्खता की परिक्षा के लिए यह स्वांग रचा है, मुझे इतना भी न सूझा, मगर आठवे दिन प्राता काल तार के चपरासी ने मुझे आवाज दी, मेरे हृद में गुदगुदी सी होने लगी, लपका हुआ आया, तार खोल कर देखा, लिखा था स्विकार है, शिग्र आजाओ, एशगड़, मगर यह सुखत समवाद पाकर मुझे वह आनंद न हुआ, जिसकी मुझे आशा थी, मै तार दे दू, कि एक महिने की तनखा भेज दू, आप ही सारी कले ही खुल जाएगी, मगर फिर विचारा की कहीं वास्तों में नसीब जागा हो, तो इस उदंड़ता से बना बनाया खेल बेगर जाएगा, धिल लगी ही सही, जीवन में यह घटना में समर नहीं रहेगी, तिल में उसका वृतांत विस्तार के साथ लिखा था, स्थान अतिरमनी यह है, पर जलवायू स्वास्ते कर नहीं, हाँ, रिष्ट प्रुष्ट नव्यों को पर इसका असर शीग्र नहीं होता, द्रिश बहुत मनोरम है, पर जहरीले जानवर बहुत मिलते हैं, यथा साध्य अंध तेरी घाटियों के पास भूल कर भी न जाओंगा, आकर सफर का सामान ठीक किया, और ईश्वर का नाम लेकर नियत समय पर स्टेशन की तरफ चला, पर अपने आलापे मित्रों से इसका कुछ जिक्र न किया, क्योंकि मुझे पूरा विश्वास था, कि दो ही चार दिनों में फिर अपना समू लेकर लोटना पड़ेगा, गाड़ी पर बैठा तो शाम हो गई थी, कुछ दिर तक सिगार और पत्रों से दिल बैलाता रहा, फिर मालूम नहीं कब नीन दा गए, आखे खुली और खिरकी से बाहर की तरफ जांका तो उशा काल का मनोरम द्रिश्य की भी परवत्ष्रेणिया, उन पर चर्ती भी उजली उजली गाएं और भेड़े, सुरे की सुनहरी किर्णों में रंगी भी बहुत सुन्दर मालूम होती थी, जी चाहता था कहीं मेरी कुटिया भी इने सुखद पहाड़ियों में होती, जंगलों के फल खाता, जर्नों का ताजा पानी पीता और आनंद के गीत गाता, यकायक द्रिश्य बदला, कहें उजले उजले पक्षी तैरते थे और कहें छोटी छोटी डोंगिया निर्बल आत्माओं के सद्रिश्य डगमगाती भी चली जाती थी, यह द्रिश्य भी बदला, पहाड़ियों के दामन में एक गाव नजर आया, जाड़ियों और व्रिक्षो से ढखा हुआ, मानो शान्ती और संतोष्ट ने यहां अपना निवास्थान बनाया हो, कहीं बच्चे खेलते थे, कहीं गाय के बच्चडे किलोले करते थे, फिर एक घना जंगल मिला, जुन्ड के जुन्ड हिरन दिखाई दि उनमें एक अवर्णी ये शान्ती दाइनी शोभा थी, जिससे हृदय में आकांग्शाओं के आवेग उठने लगते थे आखिरकार एश गर निकटा गया, मैंने बिस्तर समभाला, जरा देर में सिग्नल दिखाई दिया, मेरी चाती धड़कने लगी गाड़ी रुकी, मैंने उतर कर इधर उधर देखा, और कुलियों को पुकारने लगा इतने में दो वर्दी पहने वे आदमियों ने आकर मुझे सलाम किया और बोला चलिए, मोटर तयार है मेरी बाचे खिल गई, अब तक कभी मोटर पर बैठने का सवभागे न मिला था शान के साथ जा बैठा मन में बहुत लजजित था कि ऐसे फटे हाल क्यों चला आया अगर जानता कि सचमुच सभागी सूरत चमका है तो ठाट बाट से आता खैर मोटर चली, दोनों तरफ मॉलसरी के सगन व्रिक्ष थे सडक पर लाल बजरी बिचिवी थी सडक हरे भरे मैदान में किसी सुरम में जलधारा के सद्रिश बल खाती चली गई थी दस मिनट भी न गुजरे होंगे कि सामने एक शान्ती मैं सागर दिखाई दिया सागर के उस पार पहाडी पर एक विशाल भवन बना हुआ था भवन अभिमान से सिर उठाई वे था सागर संतोष से नीचे लेटा हुआ था सारा दिख्यक कावे श्रंगार और आमोट से भरा हुआ था हम सदर दर्वाजे पर पहुँचे कई आदमियों ने दोड़ कर मेरा स्वागत किया इन में से एक शौकीन मुन्शी जी थे जो बाल सवारे आँखों में सुर्मा लगाए वे थे मेरे लिए जो कमरा सजाये गया था उसके द्वार पर मुझे पहुचा कर वो बोले सरकार ने फर्माया है इस समय आप आराम करें संध्या के समय मुलाकात कीजेगा मुझे अब तक इसकी कुछ खबर न थी कि यह सरकार कौन है न मुझे किसी से पूछने का साहस हुआ क्योंकि अपने स्वामी के नाम तक से अन्बिग्य होने का परिचय मैं नहीं देना चाहता था मगर इसमें कोई संध्य नहीं कि मेरा स्वामी बड़ा सजन मनुश्य था मुझे इतने आदर सदकार की कदापी आशा न थी अपने सुसजित कमरे में जाकर जब मैं आराम कुर्सी पर बैठा तो हर्ष से वेवल हो गया पहाड़ियों की तरफ से शीतल वायों के मंद बंद जोके आ रहे थे सामने चज्जा था नीचे जील थी साम के केचुल के सद्रिश प्रकाश्चे पूर्ण और मैं जिसे भाग्य देवी ने सदैव अपना सोतेला लड़का समझा था इस समें जीवन में पहली बार निर्विग्न आनंद का सुख उठा रहा था तीसरे पहर शौकीन मुन्शी जी ने आकर इतला दी कि सरकार ने याद किया है मैंने इस बीच में बाल बना लिये थे तुरंत अपना सर्वोत्तम सूट पहना और मुन्शी जी के साथ सरकार की सेवा में चला इस समय मेरे मन में या शंका उठ रही थी कि मेरी बादचीत से कहीं स्वामी असंतुष्ट न हो जाए और उन्होंने मेरे विशे में जो विचार स्थीर किया है उसमें कोई अंतर न पढ़ जाए तथा पी मैं अपनी योग्यता का परिचा देने के लिए खुब अच्छी तरह तयार था हम कई बारामदों से होते अंत में सरकार के कमरे के दर्वाजे पर पहुँचे रेशमी परदा पढ़ा हुआ था मुन्शी जी ने परदा उठा कर मुझे इशारे से अंदर बुलाया मैंने कापते वे रिदय से कमरे में कदम रखा और उद्धिपन फूल पर भ्रमर उड़ उड़ कर उसका रस लेता है दीपक में पतंग जल कर खाक हो जाता है मेरे सामने कारीगरी मसनद पर जो सुंदरी विराजमान थी वो सौंदरे की एक प्रकाश में ज्वाला थी फूल की पंखुडियां हो सकती है ज्वाला को विभक्त करना असंभव है उसके एक एक अंग की प्रशंशा करना ज्वाला को काटना है वह नक से शिक तक ज्वाला थी वही दीपक, वही चमक, वही लालीमा, वही प्रभा कोई चित्रकार सौंदर प्रतिमा का इससे अच्छा चित्र नहीं खीच सकता था रमणी ने मेरी तरप वाचसली द्रिष्टी से देख कर कहा आपको सफर में कोई विशेश कष्ट तो नहीं हुआ मैंने संभल कर उत्तर दिया जी नहीं, कोई कष्ट नहीं हुआ रमणी, यह स्थान पसंद आया मैंने साहस्पोर्ण उत्सा के साथ जवाब दिया ऐसा सुन्दर स्थान तो प्रित्वी पर न होगा हाँ, गाइड बुक देखने से विदित हुआ कि यहां की जलवायों जैसी सुखत प्रकट होती है वास्तों में वैसा नहीं है विशले पशवों की भी शिकायत है यह सुनते ही रमणी का मुक सुर्य कांतिहीन हो गया मैंने तो चर्चा इसलिए कर दी जिससे प्रकट हो जाए कि यहां आने पर मुझे भी कुछ त्याग करना पड़ा है पर मुझे ऐसा मालूम हुआ कि इस चर्चा से उसे कोई विशेश दुख हुआ पर छणबड में सुर्य मंडल से बाहर वह निकल आई और बोली यह स्थान अपनी रमणियता के कारण बहुत लोगों की आँखों में खटकता है गुण का निरादर करने वाले सभी जगह होते हैं और यदि जलवायू कुछ हानी कर भी हो तो आप जैसे बलवान मनुशे को इसकी क्या चिंता हो सकती है रहे विशेले जीव जन्तु ये वो आपके नित्रों के सामने विचर रहे हैं अगर मोर, हिरन, हन्स विशेले जीव हैं तो निसंदे यहां विशेले जीव बहुत है मुझे शंशय हुआ कि कहीं मेरे कथन से उनका चित्त खिन्नन हो गया हो मैंने गर्व से कहा इन गाइड बुकों पर विश्वास करना सर्वता भूल है इस वाक्य से सुन्दरी का हिरिदय खिल गया बोली आप स्पष्टवादी मालूम होते हैं और यह मनुश्य का एक उच्च गुण है मैं आपका चित्र देखते ही इतना समझ गई थी आपको यह सुनकर आश्चरे होगा कि इस पद के लिए मेरे पास एक लाख से अधिक प्रातना पत्र आए कितने एमे थे कोई डियस्सी था कोई जर्मनी से पिएचडी उपाधी किये वे था मानो मुझे यहां किसी दाशनिक विशे की जाच करवानी थी मुझे अपकी यही अन्भा हुआ कि देश में उच्चे शेक्षित मनुष्यों की इतनी भर मार है कई महाश्यों ने तो स्वरचित ग्रंतों की नामावले लिखी थी मानो देश में लेखकों और पंडितों की यह आवशक्त है उन्हें काल गती का लेश मात्र भी परिचे नहीं प्राचीन धर्म कथाएं अब केवल अंधभक्तों के रसा स्वादन के लिए ही है उससे और कोई लाब नहीं यह भौतिक उन्नती का समय है आजकल लोग भौतिक सुख पर अपने प्राण अरपन कर देते हैं कितने ही लोगों ने अपने चित्र भी बेजे थे मैंने उन सभी को एक अलबम में लगा लिया है और अब अवकाश मिलते ही जब हसने की एक्षा होती है उन्हें देख लिया करती हूँ मैं उस विद्या को रोग समझती हूँ जो मनुश्य को बन मानुश बना दे आपका चित्र देखते ही आखे मुगद हो गई और तच्छन आपको बुलाने के लिए तार दे दिया मालूम नहीं क्यूँ अपने गुण सोभाव की प्रशंशा की अपिक्षा हम अपने बाहे गुणों की प्रशंशा से अधिक संतुष्ट होते हैं और एक सुन्दरी के मुख से तो वह चलते वे जादू की समान है बोला यथा साध्य आपको मुझसे असंतुष्ट होने का अवसर न मिलेगा सुन्दरी ने मेरी और प्रशंशा पूर्ण नेत्रों से देख कर कहा इसका मुझे पहले से ही विश्वास है आईए अब कुछ काम की बाते हो जाएं इस घर को अपना ही घर समझी और संको छोड़कर आनन्द से रहिए मेरे भक्तों की संख्या बहुत है वह संसार के प्रत्य एक भाग में उपस्तित है और बहुदा मुझे अनेक प्रकार की जिग्यासा किया करते हैं उन सबको मैं आपके सुपूर्द करती हूँ आपको उनमें भिन्न भिन्न सुभाव के मनुश्य मिलेंगे कोई मुझे सहायता मांगता है कोई मेरी निंदा करता है कोई सराहता है और कोई गालिया देता है इन सब प्राणियों को संतुष्ट करना आपका काम है लोटाना चाहता है इतने दिनों तक उस संपत्ती का उभ्भोग करने के पश्चात अब उसका हाथ से निकलना अखर रहा है आपकी इस विशे में क्या सहमती है इनको उत्तर दीजिये कि इस समय कूट नीती से काम लो अपने भतीजे को कपट से प्रेम में मिला लो और जब वह निशंक हो जाये तो उससे एक साधे स्टैंप पर हस्ताक्षर ले लो इसके पीछे पटवारी और अन्य कर्मचारियों की मदद से इसी स्टैंप पर जायदात का बैनामा लिख लो यदि एक लगा कर दो मिलते हो तो आगा पीछा मत करो यह उत्तर सुनकर मुझे बड़ा कोतु हलुआ नीती ग्यान को धक्का सा लगा सोचने लगा यह रमनी कौन है और क्यों ऐसे अनर्थ का परामर्ष देती है ऐसे खुलम खुला तो कोई वकील भी किसी को राय न देगा उसकी और संदेहात्मक भाव से देख कर मैंने बोला यह तो सर्वथा न्याय विरुद्ध प्रतीत होता है कामिनी खिलखिला कर हस पड़ी और बोली न्याय की आपने भली कही यह केवल धर्मांद मनुश्यों के मन का समझोता है संसार में इसका कोई अस्तित्व नहीं बाप रिंड लेकर मर जाए लड़का कोड़ी कोड़ी भरे विद्वान लोग इसे न्याय कहते हैं मैं तो इसे घोर अत्याचार समझती हूँ इस न्याय के परदे के गाठ में पूरे महाजन की हेकडी साफ जलक रही है एक डाको किसी भद्र पूरुष की घर में डाका मारता है लोग उसे पकड़ कर क्याद कर लेते हैं धर्मात्मा लोग इसे न्याय कहते हैं किन्तो यहां भी वही धन और अधिकार की प्रचंडता है भद्र पूरुष ने कितने ही घरों को लूटा कितनों कहीं गला दबाया और इस प्रकार धन संजय किया किसी को भी उन्हें आख दिखाने का साहस न हुआ डाको ने जब उनका गला दबाया तो वो अपने धन और प्रभुत्व के बल से उस पर वज़ प्रहार कर बैठे इसे न्याय नहीं कहते संसार में धन, छल, कपट, धूर्तिता का राज्य है यही जीवन संग्राम है यहां प्रत्य एक साधन जिससे हमारा काम निकले जिससे हम अपने शत्रों पर विजय पा सके न्याय नुकूल है और उचित है धर्मयुद्ध के दिन अब नहीं रहे यह देखिए यह एक दूसरे सजन का पत्र है वह कहते हैं कि मैंने प्रथम शेणी में एमे पास किया प्रथम शेणी में कानून की परिक्षा पास की पर अब भी मेरी बात कोई नहीं पूचता अब तक यह आशा थे कि योग्यता और परिश्रम का अवश्य ही कुछ फल मिलेगा पर तीन साल के अनभव से ग्यात हुआ कि यह केवल धार्मिक नियम है तीन साल से घर की पूंजी खा चुका अब विवा शोकर आपकी शरण लेता हूँ मुझ हत भाग्य मनुष्य पर दया कीजिए और मेरा बेडा पार लगाईए इनको उत्तर दीजे की जाली दस्तवेज बनवाईए और जूठे दावे चला कर इनकी डिगरी करा लीजिए थोड़े यी दिनों में आपका क्लेश निवारन हो जाएगा यह देखिए एक सजजन कहते हैं कि लड़की सयानी हो गई जहां जाता हूँ लोग दहेज की गठरी मांगते हैं यहां पेट की रोटियों का ठिकाना नहीं किसी तरह भलमांसी निभा रहा हूँ चारो ओर निंदा हो रही है जो आग्या हूँ उसका पालन करूँ इन्हें लिखिय कन्या का विवा किसी बुढ़े खुराट सेट से करवा दीजिए वह दहेज लेने की बजाए उल्टे कुछ और देही जाएगा तो अब तो आप समझ गये होंगे कि ऐसे जिग्यासियों को किस धंग से उत्तर देने की अवशक्ता है उत्तर संशिप्त होना चाहिए बहुत टीका टिपणनी व्यर्थ होती है अभी कुछ दिनों तक आपको यह काम कठीन जान पड़ेगा पर आप चतुर मनुष्य हैं शिग्री है आपको इस काम का अभ्यास हो जाएगा तब आपको मालूम होगा कि इस से सहच तो और कोई उपाई ही नहीं आपके द्वारा सैक्रो दारून दुख भोगने वालों का कल्यान होगा और वा आजन में आपका यश गाएंगे मुझे यह रहते एक महिने से अधिक का समय हो गया पर अब तक मुझ पर यह रहस्य ने खुल सका कि यह सुन्दरी कौन है मैं किसका सेवक हूँ इसके पास इतना अतुलधन ऐसी ऐसी विलास की सामगरियां कहां से आती है जिदर देखता था एश्वरे ही का एक आडम पर दिखाई देता था मेरे आश्चरे की सीमा न थी मानो किसी तिलिस्म में फसा हूँ इन जिग्यासाओं का इस रमणी से क्या सम्बन्दे या भेद भी न कुलता था मुझे नित्य उससे साक्षात होता उसके समोखाते ही मैं अचेट सा हो जाता था उसकी चित्वनों में एक आकर्शन था जो मेरे प्राणों को खीच लिया करता था मैं वाक्षुन्ने हो जाता केवल चिपीवी आँखों से उसे देखा करता था पर मुझे उसकी मृदुल मुस्कान और रस्मई आलोचनाव तथा मधूर कावेवें भावों में प्रेमानंद की जगह एक प्रबल मानसिक अशान्ती का अनबाव होता था उसकी चित्पने हृदय को वाणों के समान छेथती थी उसके कटाक्ष चित्थ को व्यस्त करते थे शिकारे अपने शिकार को खिलाने में जो आनंद पाता है वही उस सुन्दरी को मेरी प्रेमातूरता से प्राप्थ होता था वह एक सुन्दरे की ज्वाला थी जलाने की सिवाए और क्या कर सकती थी तिस पर मैं पतंग की भाती उस ज्वाला पर अपने आपको समर्पन करना चाहता था यही आकांख्ष होती थी कि उन पद कमलों में सिर्रक कर प्राण दे दू यह केवल उपासक की भक्ती थी काम और वासनाओं से शुन्य मुझे अब अपने नियतकार्यों का खूब अभ्यास हो गया था मेरे पास प्रती दिन पत्रों का पोथा पहुँच जाता था मालूम नहीं किस डाक से आता था लिफापो पर कोई मोहर न होती थी मुझे इन जिग्यासुओं में बहुता वह लोग मिलते थे जिनका मेरी दृष्टी में बड़ा आदर था कितने ही ऐसे महात्मा थे जिनसे मुझे शद्धा थी बड़े-बड़े विद्वान, लेखक, अध्यापक, बड़े-बड़े एश्रेवान, रईस यहाँ तक कि कितने ही धर्म के आचारे, नित्ते अपनी राम कहानी सुनाते थे उनकी दशा अत्यंत करोना जनक थी सब के सब मुझे रंगेवे सेयार दिखते थे जिन लेखकों को मैं कभी अपनी भाषा का अस्तंब समझता था उनसे घ्रिणा होने लगी वह केवल उचक्के थे जिनकी सारी कीर्ती, चोरी, अन्वाद और कतर व्योत पर निर्भर थी जिन धर्म के आचारियों को मैं पुज्य समझता था वह स्वार्थ, त्रिश्ना और घोर निच्टा के दलदल में फसे वे दिखाई देते थे मुझे धीरे-धीरे या अन्वा हो रहा था कि संसार की उत्पत्ती से अब तक लाखों शताब्दियां बीत जाने पर भी मनुष्य वैसा ही क्रूर, वैसा ही वासनाओं का गुलाम बना हुआ है बल्कि उस समय के लोग सरल प्रकिर्टी होने के कारण इतने कुटिल, दुराग्रहों में इतने चालाक न होते थे एक दिन संध्या समय उस रमणी ने मुझे बुलाया मैं अपने घमंड में यह समझता था कि मेरे बागपन का कुछ न कुछ असर उस पर भी होता है अपना सर्वोत्तम सूट पहना, बाल सवारे और विरक्त भाव से जाकर बैठ गया यदि वह मुझे अपना शिकार बना कर खेलती थी, तो मैं भी शिकार बनकर उस से खिलाना चाहता था जो ही मैं पहुँचा उस लावर्ने महीने मुस्कुरा कर मेरा स्वागत किया पर मुख्चंद्र कुछ मलिन था, मैंने अधीर होकर पूछा सरकार का जी तो अच्छा है उसने निराश भाव से उत्तर दिया जी हाँ, एक महिने से एक कठिन रोग में फस गई हूँ अब तक किसी भाती अपने आपको संभाल सकी हूँ पर अब रोग असाध्य होता जाता है उसकी औशदी एक निर्दय मनुश्य के पास है वो मुझे प्रती दिन तडपते देखता है पर उसका पाशान हिर्दय जरा भी नहीं पसीजता मैं इशारा समझ गया मेरे सारे शरीर में बिजली सी दोड़ गई सांसे वेक से चलने लगी एक उनमत्तता का अन्भाव होने लगा निर्भायोकर मैं बोला संभावे जिसे आपने निर्दय समझ रखा हो वह भी आपको ऐसा ही समझता हो और भै से मूँ खोलने का साहस न कर सकता हो सुन्दरी ने कहा तो ऐसा कोई उपाय बताईए जिससे दोनों और की आग बुझे प्रियतम अब मैं अपने हृदय की दहकती वी विरहागनी को नहीं चिपा सकती मेरा सर्वस्वा आपको भेट है मेरे पास वा खजाने हैं जो कभी खाली न होंगे मेरे पास वा साधन है जो आपको कीरती की शिखर पर पहुँचा देंगे मैं समस्त संसार को अपने पैरो पर जुका सकती हूँ बड़े-बड़े समराथ भी मेरी आग्या को नहीं टाल सकते मेरे पास वा मंत्र है जिससे मैं मनुश्यों के मनोवेग को छण भर में पलट सकती हूँ आईए मेरे हृदय से लिपट कर इस दाह करांती को शांत कीजिए रमनी के चहरे पर जलतीवी आग की सी कांती थी वह दोनों हाथ फैलाए मेरी उड़ बढ़ी उसकी आखों से आग की चिनगारिया निकल रही थी परन्तु जिस प्रकार अगनी से पारा दूर भागता है उसी प्रकार मैं भी उसके सामने से एक कदम पीछे हट गया उसकी प्रेमातूर्ता से मैं भैबीत हो गया जैसे कोई निर्धन मनुष्य किसी के हाथो से सोने का इट लेते वे भैबीत हो जाए मेरा चित एक अग्यात आशंका से काप उठा रमणी ने मेरी और अगनी मैं नेत्रों से देखा मानु किसी सिंगनी के मुँँ से उसका आहार चीन लिया गया हो और सरो शोकर्व बोली यह भीरूता क्यों? मै मैं आपका तुछ्य सेवक हूँ इस महान आदर का पात्र नहीं रमणी तो आप मुझसे घ्रिना करते हैं मै यह आपका मेरे साथ अन्याय है मैं इस योग्य भी नहीं कि आपके तलुओं को आखों से लगाऊं आप दीपक हैं, मैं पतंग हूँ मेरे लिए इतना ही बहुत है रमणी नहराश्य पूर्ण क्रोध के साथ बैठ गई और बोली वास्तो में आप निर्दई हैं मैं ऐसा ना समझती थी आप में अभी तक अपनी सीख्षा के कुसंसकार लिप्टे हुए हैं पुस्तकों और सदाचार की बेड़ियां आपके पैरों से नहीं निकली हैं मैं शिग्र ही अपने कमरे में चला आया और चित्ते के स्थीर होने के बाद जब मैं इस घटना पर विचार करने लगा तो मुझे ऐसा मालूम हुआ कि अगनी कुंड में गिरते गिरते बचा कोई गुप्त शक्ती मेरी सहायक हो गई या गुप्त शक्ती क्या थी मैं जिस कमरे में ठहरा हुआ था उसके सामने जील के दूसरी तरफ एक छोटा सा जोपड़ा था उसमें एक व्रिद्ध पुरुष रहा करते थे उनकी कमर तो जुग गई थी पर चहरा तेज में था वो कभी-कभी इस महल में आया करते थे रमणी न जाने क्यों उनसे घृणा करती थी मन में उनसे डरती थी उन्हें देखते हैं घबरा जाती मनो किसी असमंजस में पड़ी वी हो उसका मुख फीका पड़ जाता जाकर किसी गुपत स्थान में वो मुझे चिपा लेती मुझे उसकी दशा देखकर कौतू हल होता था कई बार उसने मुझसे भी उनकी चर्चा की थी पर अत्यंत अपमान की भाव से वो मुझसे उनसे दूर दूर रहने का उपदेश दिया करती और यदि कभी मुझे उनसे बाते करती देख लेती तो उसके माथे पर बल पड़ जाते थे कई दिनों तक मुझसे खुल कर बोलती न थी उस रात को मुझे देर तक नींद नहीं आई उधेडबुन में पड़ा हुआ था कभी जी चाहता आउ आखे बंद करके प्रेम रस का पान करे संसार के पदार्तों का सुक भोगे जो होगा देखा जाएगा जीवन में ऐसे दिव्य अफसर कहां मिलते हैं फिर आप ही आप मन खिंच जाता घ्रिना उत्पन हो जाती रात के दस बजे होंगे की हठात मेरे कमरे का द्वार आप ही आप खुल गया और वही तेजस्वी पुरुष अंदर आए यदिपी मैं अपनी स्वामिनी के भैसे उनसे बहुत कम मिलता था पर उनके मुख पर ऐसी शान्ती थी और उनके भाव में ऐसी पवित्रता और कोमलता थी कि हरेदय में उनके चत्संगे के उत्कांठा उठती थी मैंने उनका स्वागत किया और लाकर एक कुर्सी रख दिया मेरी ओर उन्होंने दयापुर्ण भाव से देख कर कहा मेरे आने से तुम्हे कोई कष्ट तो नहीं हुआ मैंने सेर जुका कर उत्तर दिया आप जैसे महात्माओं का दर्शन मेरे लिए सवभागे की बात है महात्मजी निश्चिन्थ होकर बोले अच्छा तो सुनो और सचेत हो जाओ मैं तुम्हें चेतावनी देने के लिए आया हूँ तुम्हारे उपर एक घोर विपत्ती आने वाली है तुम्हारे लिए इस समय इसकी सिवाए और कोई उपाय नहीं कि यहां से चले जाओ यदि मेरी बात न मानोगे तो जीवन परियंत कष्ट भोगोगे और इस माया जाल से कभी मुक्त न हो सकोगे मेरा जोपड़ा तुम्हारे सामने था मैं भी कभी-कभी यहां आया करता था पर तुम से मिलने के अविशक्ता न समझी यदि पहले ही दिन तुम मुझे मिलते तो सहस्रो मनुशों का सर्वनाश करने के अपरात से बच जाते निससंदे तुम्हारे कर्मों का फल है जिसने आज तुम्हारी रक्षा की अगर यह पिशाचिनी एक बार तुम से प्रेमा लिंगन कर लेती तो फिर तुम कहीं के न रहते तुम उसी दम उसके अजायब खाने में भेज दिये जाते वो जिस पर रीचती है उसकी यही गत बनाती है यही उसका प्रेम है चलो इस अजायब खेर की सैर करो तब तुम समझोगे कि आज तुम किस आफ़त से बचे यह कहकर महात्मा जीने दीवार में एक बटन दबाया तुरंत एक दर्वाजा निकलाया यह नीचे उतरने की सीड़ी थी महात्मा उसमें घुसे और मुझे भी उसमें बुलाया घोर अंधकार में कई कदम उतरने के बाद एक बड़ा कमरा नजर आया उसमें एक दीपक टिम्टी मा रहा था वहां मैंने जो घोर, विभत्स और रिदे विदारेक द्रिश्य देखे उसका स्मरण करके आज भी रोंग्टे खड़े हो जाते हैं इटली के अमर कवीट टाइंडी ने नरक का जो द्रिश्य दिखाया था उससे कहीं भायावा, रोमांचकारी और नरकीय द्रिश्य मेरी आखों के सामने उपस थी था सैकडो विचित्र देहधारी नाना प्रकार की अशुद्धियों में लिप्टे वे भूमी पर पड़े कराह रहे थे उनके शरीर मनुष्यों के थे, लेकिन चेहरों का रूपांतरण हो गया था कोई कुत्ते से मिलता था, कोई गीदर से, कोई बनबिलाव से और कोई साम से एक स्थान पर एक मोटा स्थूल मनुष्य, एक दुर्बल शक्तिहीन मनुष्य के गले में मोह लगाए उसका रक्त चूज रहा था एक और दो गिद्धे की सूरत वाले मनुष्य एक सड़ी वी लाश पर बैठे उसका मांस नोच रहे थे एक जगा एक अजगर की सूरत का मनुष्य एक बालक को निगलना चाहता था पर बालक उसके गले में अटका हुआ था दोनों ही जमीन पर पड़े छट पटा रहे थे एक जगा मैंने अत्यनत पैशाचिक घटना देखी दो नागिन की सूरत वाले स्त्रियां एक भेडिये की सूरत वाले मनुष्य के गले में लिप्टी वी उसे काट रही थी वह मनुष्य घोर वेदना से चिल्ला रहा था मुझसे अब और ना देखा गया तुरंत वहां से भागा और गिरता पड़ता अपने कमरे में आकर दम लिया महात्मा जी भी मेरे साथ चले आए जब मेरा चित्ते शान्त हुआ तो उन्होंने कहा तुम इतनी जल्दी घबरा गए अभी तो इस रहस्य का एक भाग भी नहीं देखा यह तुम्हारे स्वामीनी के विहार का स्थान है और यही उसके पालतु जीव है इन जीवों के पिशाचाबिने देखने में उसका विशेष मनुरंजन होता है यह सभी मनुशे किसी समय तुम्हारे ही समान प्रेम और प्रमोत के पात्र थे पर उनकी अभिया दुरगती हो रही है अब तुम्हे मैं यही सलाह देता हूँ कि इसी दम यहां से भागो नहीं तो रमणी के दूसरे वार से कदापी न बचोगे यह कहकर महात्मा अद्रिशे हो गए मैंने भी अपनी गठरी बांधी और अधरात्री के सन्नाटे में चोरों की भाती कमरे से बाहर निकला शीतल आनंद मैं समीर चल रहा था सामने के सागर में तारे छिटक रहे थे मेहंदी की सुगंधी उड़ गई थी मैं चलने को तो चला पर संसार, सुख, भोग का ऐसा सुववसा छोड़ते विद दुख होता था इतना देखने और महात्मा का उपदेश सुनने पर भी चित्त उस रमणी की और खिचता था मैं कई बार चला, कई बार लोटा पर अंत में आत्मा ने इंद्रियों पर विजय पाई मैंने सीधा मार्ग छोड़ दिया और जील किनारे किनारे गिरता पड़ता कीचड में फस्ता हुआ सडक तक आ पहुँचा यहां आकर मुझे एक विचित्र उल्लास हुआ मानो कोई चिडिया बाज के चंगुल से छूट गई हो यदिपी मैं एक मास बाद घर लोटा था फर अब जो देखा तो अपनी चार पाई पर पड़ा हुआ था कमरे में जरा भे गर्द या धूल न थी मैंने लोगों से इस घटना की चर्चा की तो लोग खूब हसे और मित्रगण तो अभी तक मुझे प्राइवेट सेक्रेटरी कहकर बनाया करते हैं सभी कहते हैं कि मैं एक मिनट के लिए भी कमरे के बाहर ही नहीं निकला महिने भर गायब रहने की तो बात ही क्या इसलिए अब मुझे भी विवश होकर यही कहना पड़ते हैं कि शायद मैंने कोई स्वपन देखा हो कुछ भी हो परमात्मा को कोटी कोटी धन्यवाद देता हूँ कि मैं उस पाप कुण्ड से बचकर निकलाया वा चाहे स्वपने ही हो पर मैं उसे अपने जीवन का एक वास्तविक अन्भाव समझता हूँ क्योंकि उसने सदयव के लिए मेरी आखें खोल दी कहानी सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद जल्द मिलूँगी एक नई कहानी के साथ नमस्कार